गुण मॉनिंग, गुण मॉनिंग, प्यारे बच्चे गुण मॉनिंग, आप सभी खुश हैं, खुश होंगे, ओर मैं कच्छा छे का क्लासिक्स का अभ्यास एक पुरा कर चुका हूँ, आज में कच्छा छे का इताई दो अभ्यास को ये पढ़ाना चाहरा हूँ, जिसमें तो देखित सुन संखाय है रोसेद कि ऑ में संखाय है में समय जैसा कि मिने बताया था प्रदस रॉप से हो तो कि थ थे यह लोग्त प्रफ मोड़ा प्रभा कहते हैं तो इसमें क्या था इसमें आपका जीरो समलित नहीं था इसमें आपका जीरो समलित नहीं था और और इसमें सबसे छोटी प्राकर्तिक संख्या एक थी लेकिन प्राकर्तिक संख्याओं के समुन में यदि हम जीरो भी चोड़ दें तो यह पूर संख्या बन सकती बन ज संख्या इसमें जीरो को भी पिलस कर दिया जाए तो यह हमारी प्राक्रतिक संख्या है यानि को संख्या है तो वहां सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक थी यहां सबसे छोटी पूर्ण संख्या जीरो है आप जैसे कोई आप से कहने लगे प्रथम आठ पूर्ण संख्या या प्रथम चार पूर्ण संख्या प्रथम प्रथम चार पूर्ण संख्या पूर्ण संख्या तो यानि आपको इस वार चार तक नहीं जाना है एक दो तीन चार तो यहां चार तक नहीं जाना है क्योंकि यह तो पांच हो जाएंगी एक दो तीन चार पांच तो जैसे उसमें चार कहा तो आपको तीन पर ही रुप जाना क्यों जाना क्योंकि इसमें जिरू भी सम लेत है आप है संचा रेखा पर प्रदसन पूर संचाओं का का संचा रेखा पर प्रदसन यानि संचा रेखा पर दर्सन तो यानि उसमें प्राक्रितिक संचाओं चाहिए था यहां जीरू से दर्सन आएंगे और क्या है इस पर सभी पूरी रेखा पर हम बराबर बराबर मार्क लगा लेंगे एक सेंटीमेडर का आधा सेंटीमेडर का या उससे भी कम वन तो थ्री पोड़ा फाइव शेक्स सेवन एट नाइन एन एरेवन तो यानि सबसे छोटी पूर संख्या जीरो और सबसे प्चोब बड़ी पूर संख्या पोई नहीं आएंगे आनंध है यानि इन वो चलती चलती जल に जाएगी कोई अंत नहीं है सबसे बड़ी पोड़ी संख्या पोई नहीं अब इसका एक क्रमागत का इयानि क्रम से आने वाली sugar तो इसमें जो पूर संख्या है यानि क्रम से आने वाली संख्या जैसे 22 2 पन च्राइगे देश एक्रागे 24 और ले लिजिए जैसे आपका एक, दो, तीन, चार फांट यह संच्छा है आपकी क्रम से आ रही है तो उस तिन में मैंने प्रागतिक संच्छा में भी बताया था या मैं भी बता रहा हूं कि जो दाही तरफ आप बढ़ते जाएंगे तो आपकी बाई संच्छा से दाई संच्छा का मान भड़ा होगा और आपकी दाई संच्छा से बाई संच्छा का मान भड़ता चला जाएगा तो इस प्रकार से आपका आवाजा ये छोटा बड़ा जो ये चिन है आपका चिन जो आपका चिन है ये जिधर इसका मुख फुला होता है उधर संख्या बड़ी संख्या लिखी जाती है और जिधर इसका मुख बंद होता है उधर छोटी संख्या लिखी जाती है तो जैसे बलब पांच और साथ लिखनी है हमको तो या तो यह लिखना पड़ेगा हमें पांच छोटा है साथ से और इसको हम ऐसे मिले सकते हैं साथ बड़ा है पांच से इस प्रकास से अब जीरो का ग्यान ले लेजिए मालेजी एक फिल पर चार चलिया है या पांच चलिया एक उड़ गई तो कितनी बची एक उड़ गई तो कितनी बची चार फेर एक उड़ गई तो कितनी बची दो फेर एक उड़ गई तो कितनी बची एक अब एक और उड़ गई तो कितनी बची जीरो तो यह जीरो का ग्यान यारी जब कुछ नहीं बचा तो उसको जिरो कहते हैं अच्छा बच्चो जैन इसी के साथ हम आपको हमबर्ग देते हैं अब आपको घर से काम करना देखिए बच्चे ये आपकी कच्च अच्छ है एकाई दो का अभ्यास दो ए है और ये आपको आज मुझे हमबर्ग करके दिखाना है अपने अपने इपाट साला ग्रूप पर इसको हल करके कोटो कोपी करके आपको इपाट साला ग्रूप पर भीजना है हैंक यूट